प्रिय दोस्तों, प्रभु यीशु के नाम में नमस्कार। शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचनमाला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी।
दो हफ्ते पहले हमने इस विषय का आ, जिस विषय का आरंभ किया वो ये है कि बाइबल का अध्ययन, बाइबल की व्याख्या कैसे करें। सिर्फ व्याख्या ही नहीं, व्याख्या का मुख्य उद्देश्य यह है कि बाइबल का मतलब क्या है इसको समझें। और बाइबल का मतलब क्या है इसको हम इसलिए समझना चाहते हैं कि मेरे आपके जीवन के लिए उसका क्या मतलब है, क्या प्रयोजन है, मुझे किस तरह की शिक्षाएं देता है। पिछले दोनों हफ्ते मैंने बार-बार याद दिलाई थी कि यदि आपके पास अपने स्वयं की बाइबल, एक डायरी और एक पेन हो तो बाइबल अध्ययन आरंभ करने के लिए उसके अलावा किसी भी तीसरे चीज की जरूरत नहीं है। पिछले हफ्ते मैंने एक चीज और आपको याद दिलाई थी, वो ये है कि प्रभु का वचन जब हम पढ़ते हैं तब किसी भी विषय पर कंप्लीट बाइबल क्या कहता है ये समझ लेना चाहिए। आगे बढ़ने से पहले मुझे एक प्रश्न मिला है और मुझे लगा कि इस प्रश्न का जवाब देते जाना चाहिए, क्योंकि ये सब डायरेक्टली ये व्याख्या से संबंधित ना होते हुए भी ये सब प्रभु के वचन से संबंधित ही प्रश्न है। प्रश्न ये था कि पवित्र बाइबल में बहुत सारे नाम आए हैं, पुरुषों के नाम है, स्त्रियों के नाम है, पेड़ पौधों के नाम हैं, और उसके अलावा शहरों के, नगरों के, गांवों के नाम है, उसके अलावा तमाम तरह के तीज त्योहारों के नाम है, गैर मसीही धर्मों का नाम है, समूहों का नाम है, उनके देवी देवताओं का नाम है। ये जो हजारों नाम हम प्रभु के वचन में देखते हैं, उनको जब अलग-अलग भाषा में सुनते हैं तो अलग-अलग भाषा में इनका उच्चारण अलग होता है।
अमेरिका जैसा देश जहाँ पर सब लोग एक ही भाषा बोलते हैं, वहाँ आप अमेरिका के किसी भी हिस्से में चले जाएँ, आप एक ही उच्चारण सुनेंगे प्रभु, क्योंकि सभी लोग अंग्रेजी बाइबल पढ़ते हैं। लेकिन हिंदुस्तान जैसे देश में यदि आप केरल से तमिलनाडु, तमिलनाडु से आंध्रा, आंध्रा से कर्नाटका, वहाँ से महाराष्ट्र, वहाँ से मध्य प्रदेश, और उसके बाद यदि पंजाब, हरियाणा, अलग-अलग इलाकों में जाएँगे, उड़ीसा, बिहार, सब जगह बाइबल आप पढ़ते हुए सुनेंगे, लेकिन हर जगह परमेश्वर के वचन में जो नाम आए हैं, ये नाम आ, अलग-अलग उच्चारण आते हैं। ये क्यों? ये एक बहुत अच्छा प्रश्न था, बहुत ही अच्छा प्रश्न था, और इसका मतलब हमें मालूम होना चाहिए कि इसका ये ऐसा क्यों होता है। इसका कोई एक कारण नहीं है, इसके बीसियों कारण हैं, जिसमें दो चार कारण मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, बहुत ही दिलचस्प। बाकी जो छोटे कारण है उसको तो हम छोड़ सकते हैं। नंबर वन, अलग-अलग देश और प्रदेश में उच्चारण अलग-अलग होते हैं। एक प्रदेश में जो उच्चारण जो बिल्कुल स्वीकार्य होता है, स्वाभाविक है, वो अन्य प्रदेशों में स्वीकार्य नहीं होता है। अन्य प्रदेश के लोग उसका उच्चारण ही नहीं कर सकते। आज जो लोग क्लास सुन रहे हैं, इनमें से बहुत सारे लोग मराठी बोलते हैं। मराठी में एक अक्षर है ला, जिसका उच्चारण गैर मराठी लोग नहीं कर सकते। मेरे एक केमिस्ट्री के अध्यापक थे दड़वी सर, और सब लोग उनको दलवी सर बोलते थे। मैं शायद काफी निकट उच्चारण किया करता था, लेकिन शत प्रतिशत में उच्चारण नहीं कर सकता था। तो इस कारण दड़वी सर का नाम जब मराठी में जो लोग लेते हैं और हिंदी में लेते हैं, उस वैसे भी अलग हो गया, क्योंकि हिंदी में वो अक्षर नहीं है। मलयालम में एक अक्षर है रा, जो हिंदुस्तान की भाषा में सिर्फ मलयालम में मिलता है। और कोई व्यक्ति मलयाली है या नहीं, केरल का है या नहीं, ये जानने के लिए उससे कहा जाता है कि जरा पळम शब्द बोलो, तो ज्यादातर लोग पळम या पलम बोलते हैं। एकदम से समझ में आ जाता है कि वो केरल का नहीं है। तो केरल में यदि किसी का नाम ला के साथ आता है, मराठी में यदि किसी का नाम मराठी ला के साथ आता है, तो अन्य भाषा के लोग उच्चारण नहीं कर सकते, उन्हें अपनी इच्छा से एडजस्ट करना पड़ेगा। तो इसलिए नामों के अलग होने के पीछे पहला स्वाभाविक कारण यह है कि अलग-अलग भाषाओं में कई भाषा, कई अक्षर नहीं पाए जाते। इसका एक और उदाहरण है जर्मन भाषा। पुराने नियम के मामले में, इवन नए नियम के मामले में बहुत अधिक अनुसंधान जर्मन, जर्मनी में हुआ है। जर्मन भाषा में या शब्द नहीं है, वाई शब्द नहीं है, इसलिए जहाँ भी यहोवा शब्द आया है वहाँ उन्होंने जर्मन भाषा में जहोवा कर दिया, जिसके कारण अंग्रेजी बाइबल में यहोवा शब्द जो है जहोवा शब्द के रूप में आया है, हिंदी अनुवाद में उसको यहोवा किया गया है। तो जर्मन वालों की भाषा में या, या ना होने के कारण उन्होंने सारे के सारे या को ना कर दिया। तो इस तरह से अलग-अलग भाषाओं में, विभिन्न भाषाओं में कुछ अक्षर नहीं पाए जाते, उसके कारण नामों के उच्चारण में परेशानी आती है और इसलिए नामों को बदलना पड़ता है। ब्रिटिश लोगों को डा का उच्चारण काफी मुश्किल पड़ता है। मुझे अभी भी याद है, मेरे फादर आज से कुछ साल पहले जब हिंदी क्लास अटेंड कर रहे थे, केरल से गए थे उत्तर भारत में, तो उन्होंने सोचा कि हिंदी और अच्छी तरह से पढ़ लेते हैं। क्लास अटेंड करने गए, वहाँ पे कुछ अंग्रेज लोग भी विद्यार्थी के रूप में थे। मैं दस साल का था, मुझे अभी भी याद है। तो शब्दों का उच्चारण कर रहे थे, तो फादर ने पढ़ा घोड़ा, तो बगल में जो अंग्रेज बैठा था उसने कहा फिलिप घोड़ा नहीं घोड़ा, क्योंकि उनके लिए डा का उच्चारण मुश्किल है। इसलिए अंग्रेजों ने बड़ौदा को बड़ौदा कर दिया था। आज भी बहुत सारे इतिहास की पुस्तकों में, खासकर पुराने जमाने के इतिहास की पुस्तकों में बड़ौदा को बड़ौदा लिखा जाता है। तो विभिन्न भाषाओं में कई प्रकार के अक्षर या उच्चारण ना होने के कारण नाम उन भाषाओं में बदल जाता है। इसके अलावा कुछ भाषाओं में लोगों का टेस्ट होता है। अब जैसे हिंदी भाषा में पप्पू, मुन्नी, बच्ची, कलुआ, कालिया, ये सब गाँव में नाम चलते हैं। लेकिन हिंदी क्षेत्र से बाहर चले जाएँ तो लोगों को बड़ा विचित्र लगेगा कि इसका क्या मतलब है। तो अन्य प्रदेशों में ये नाम बदल जाते हैं। इसके अलावा कुछ भाषाओं में जो नाम होते हैं वो अन्य भाषा वाले को सुनने में बड़ा अटपटा लगता है। मैं एक बार जब जर्नलिज्म की पढ़ाई के लिए सिंगापुर गया था तो वहाँ उन्होंने अनाउंस किया कि आज शाम को क्वेर एक विशेष गाना जो है प्रेजेंट करेगा और उसको लीड करेंगे I am song. अच्छा, मैंने कहा कि वो आदमी अपने आप को गाना क्यों कहता है I am song? तो मैंने किसी से पूछा तो उसने कहा नो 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 नो, उस व्यक्ति का नाम है आई, इंग्लिश का अक्षर आई, इंग्लिश का अक्षर एम और सॉन्ग। सॉन्ग सिंगापुर में बहुत कॉमन एक सरनेम है। तो जब एक साथ जो है उसके नाम को बोला गया तो I am song हो गया। तो जब इस तरह के नामों का हिंदुस्तानी भाषा में अनुवाद होता है तो I am song से कंफ्यूजन ना हो, इसलिए कोई व्यक्ति उसको इमसुंग कर देता है तो उसमें कोई ताज्जुब की बात नहीं है। तो इस तरह से कई नाम बदले गए हैं। सिंगापुर में ही मैंने एक और नाम देखा और वो ताज्जुब की बात है कि जूते की दुकान पे ये नाम लिखा हुआ था, वहाँ लिखा था शू सॉक्स एंड कंपनी। तो मैंने सोचा कि दुकान का नाम होगा, जूते की दुकान है, तब पता चला कि नहीं नहीं, एक व्यक्ति का नाम है शू सॉक्स। तो कई बार नाम अन्य भाषा में बड़े हास्यास्पद हो जाते हैं, इसलिए भी बदल दिए जाते हैं। इसके अलावा एक और कारण है, कुछ भाषाओं में बिल्कुल परफेक्टली नॉर्मल नाम अन्य भाषाओं में गाली के रूप में बदल जाता है। उदाहरण के लिए आ, जर्मनी में एक यूनिवर्सिटी है, उस यूनिवर्सिटी के नाम का उच्चारण आप किसी हिंदी भाषी के सामने नहीं कर सकते, क्योंकि उस यूनिवर्सिटी के नाम का उच्चारण हिंदी में पुरुष लिंग के लिए जो शब्द है वो नाम है। अब आप उस नाम को कैसे उच्चारण कर सकते हैं? तो नाम को किसी न किसी तरह से बदलना ही पड़ेगा। उसी तरह से जर्मनी के जर्मनी का एक बहुत ही फेमस सरनेम है जो सेक्स रिलेशन के लिए हिंदी में जो शब्द आता है या अंग्रेजी में जो शब्द आता है उस शब्द से बना है। अब आप उस नाम का उच्चारण कीजिए पब्लिक में तो होता है नाटक। तो इसलिए इस तरह के पचास कारण हैं जिससे कि एक कल्चर में जो नाम कॉमन है या आम है उन नामों को जैसा का तैसा दूसरी भाषा में नहीं ले जाया जा सकता। इसलिए हिंदी बाइबल का अनुवाद या भारतीय भाषाओं में जब बाइबल का अनुवाद हुआ तो अनुवादकों ने कोशिश की कि जहाँ तक कल्चर के अनुरूप नाम या कल्चर के अनुरूप उच्चारण हो उतना अच्छा होगा, इसलिए उन्होंने बाइबल में नामों को भारतीय उच्चारण दिया। मैं एक बात और आपको बताना चाहता हूँ कि बाइबल में यदि जो नाम दिए गए हैं उनका उच्चारण यदि ओरिजिनल उच्चारण के समान होता तो आज भारत में बड़ी दुर्गति होती। वैसे ही उत्तर भारत में लोग ये समझते हैं कि ईसाई लोग तो विदेशी हैं, और इसको मैं बहुत भुगत चुका हूँ। मेरे माँ बाप ने मुझे जो अंग्रेजी नाम दिया, अपने विद्यार्थी जीवन भर मुझे उसका, उसकी कीमत चुकानी पड़ी। यूनिवर्सिटी में जब हम मैं रिसर्च कर रहा था, तब मेरे एक साथी ने कहा कि जॉनसन अच्छा ईसाई हो, हाँ तुम लोग कोई भी आदमी किसी भी औरत के साथ जी सकता है, है ना? जॉनसन के बदले यदि मेरा नाम आनंद होता, आशीष होता, अर्पित होता, तो इतनी परेशानी नहीं होती। तो जब हमको गलत समझा ही जाता है तो ये प्रभु की दया है कि कम से कम उत्तर भारतीय भाषाओं में जो नाम यूज किए गए हैं उनका उच्चारण भारतीय उच्चारण रखा गया है। मुझे हमेशा इस बात का अफसोस रहेगा कि मेरे माँ-बाप ने मुझे अंग्रेजी नाम दिया, क्योंकि केरल में अंग्रेजी नामों का प्रचलन बहुत ज्यादा था। और मैं सच कहता हूं, जिंदगी भर मेरे विद्यार्थी जीवन में मुझे और मेरा छोटा भाई जिसका नाम, अ, अ, स्टीफन है, और मेरी बहन जो इस समय अटेंड कर रही है उसका नाम डोरा है, डोरा फिलिप उसका नाम था। और जब भी वो स्कूल में पढ़ती थी तो लोग उसको सुई, सुई डोरा कहते थे। उससे पूछ के देखिए कि कितना मजा आता था जब लोग इस तरह से आपके नाम का उपहास करते हैं। नाम कल्चर से जुड़ा हुआ है, इस बात को जानकर परमेश्वर के वचन का जिन लोगों ने अनुवाद किया उन्होंने जितने, जितना उनसे बन सका उतना नामों का अनुवाद कल्चर के अनुसार उपयुक्त तरीके से, उपयुक्त उच्चारण से किया। यह है इसका कारण। हम अब पवित्र बाइबल की ओर वापस आते हैं। इस तरह से कोई भी प्रश्न हो मुझे भेज दीजिए, डायरेक्टली भेज सकते हैं, ब्रदर रवि के थ्रू भेज सकते हैं। मैं भरसक कोशिश करूँगा कि सभी प्रश्नों का जवाब देता चला जाऊँ। और प्रश्न हो सकता है एक व्यक्ति का हो, लेकिन उससे सभी को फायदा होगा, ये बात मैं याद दिला दूँ। पिछले हफ्ते मैंने ये बात याद दिलाई थी कि पवित्र बाइबल को जब हम पढ़ते हैं तब उसकी व्याख्या का करेक्ट तरीका यह है, एक विषय देखें तो उसको नोट कर लें और उस विषय से संबंधित बाकी सारे पदों को हम पढ़ते चले जाएँ और उनको नोट करते चले जाएँ। यदि उद्धार शब्द आया है तो जहाँ पर आपको वो पद मिला उसको नोट कर लीजिए। उसके बाद प्रभु के वचन में जहाँ जहाँ उद्धार शब्द आया है उन सबको नोट करते चले जाइए और बाद में इन सब पदों को एक साथ जोड़कर जब आप पढ़ेंगे तब ये बात स्पष्ट हो जाएगी कि उद्धार शब्द एक से अधिक मायनों में प्रभु के वचन में आया है। और जब इन सब पदों को कंपेयर करेंगे तब यह बात स्पष्ट हो जाएगी कि किस अर्थ में वो प्रभु के वचन में आया है। प्रभु के वचन की व्याख्या के लिए जो मुख्य नियम है, यह प्रभु के वचन से ही हम देखते हैं, मुख्य नियम है वो यही है कि प्रभु के वचन की जब हम व्याख्या करें तब एक विषय के बारे में प्रभु का वचन जो कहता है, एकदम से एक पद के आधार पर व्याख्या करने के बदले उस विषय के बारे में प्रभु के वचन में सब जगह क्या कहा गया है, इन सबको देखें और उसके बाद व्याख्या करें। जब हम इस तरह से प्रभु के वचन का अध्ययन करेंगे तब हम देखेंगे कि एक शब्द कई बार अलग-अलग अर्थों में यूज हुआ है, उसको हम समझ जाएँगे। ये भी समझ जाएँगे कि एक पद के साथ दूसरा पद जब हम तुलना करके पढ़ेंगे तब विषय पर और अधिक प्रकाश पड़ेगा। इसका एक छोटा सा उदाहरण है, यूहन्ना के शुभ संदेश में प्रभु यीशु ने कहा था कि मेरा शरीर खाना और मेरे रक्त को पीना जरूरी है। रोमन कैथोलिक लोग अक्सर इस पद को लेकर इसके आधार पर ये कहते हैं कि प्रभु भोज पर जब पुरोहित अनुग्रह देता है तो वो प्रभु के शरीर और प्रभु के रक्त में बदल जाता है, और इस कारण जो कोई भी व्यक्ति यदि प्रभु भोज में से भाग लेता है तो प्रभु के शरीर को अक्षरशः लिटरली खाता है, और यदि वो दाखरस पीता है तो प्रभु के रक्त को अक्षरशः या लिटरली पीता है। गलत व्याख्या है। उसी अध्याय को ध्यान से आप पढ़ेंगे तो आगे उसी अध्याय में आगे स्पष्टतया ये बात मिलती है कि जो मेरे वचन को सुनकर उसे मानता है वो मेरे शरीर और मेरे लहू का सहभागी है। तो प्रभु के वचन में ही एक बात जो कही गई है उसको आप दूसरी बातों से तुलना करेंगे तो यह स्पष्ट हो जाएगा कि प्रभु का वचन क्या कहना चाहता है।
इस तरह से प्रभु के वचन में एक जगह जो कहा गया है उसको दूसरे, दूसरी जगह जो कहा गया है उससे तुलना करके अध्ययन करें तो प्रभु का वचन स्पष्ट हो जाएगा। इसमें कहीं कोई कृत्रिम बात नहीं है और कृत्रिम बातों की मदद से हम प्रभु के वचन की व्याख्या ना करें। इससे संबंधित और भी दो तीन बातें हैं जिनको हम बाद में देखेंगे। आज जैसा मैं हमेशा कहता हूं कि हम ये जो अध्ययन कर रहे हैं इसका कुछ प्रैक्टिकल एप्लीकेशन भी तो होना चाहिए। तो आज हम एक प्रैक्टिकल एप्लीकेशन लेते हैं। प्रभु के वचन में जो कहा है उसकी व्याख्या हम उस विषय पर जो कुछ अन्य जगह कहा है उसके आधार पर करें। इतना सुनने के बाद अब हम जरा एक प्रैक्टिकल व्याख्या की तरफ जाएं। किसी पद को जैसे हमने पढ़ा, क्योंकि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया कि उसने अपना एकलौता पुत्र दे दिया ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे वह नाश ना हो परंतु शाश्वत जीवन पाए। जब हम इस तरह से एक पद को पढ़ते हैं तो अब डायरी में हम नोट करते जा रहे हैं कि उद्धार से संबंधित है, उसको एक पन्ने पर रहने दें। अगले पन्ने पर हमको क्या लिखना है उसके पहले एक प्रश्न हमें अपने आप से पूछना है। ये जो पद अभी हमने पढ़ा है यूहन्ना तीन सोलह, इसमें कोई शाश्वत सत्य है क्या? शाश्वत सत्य से मेरा मतलब है ऐसा कोई सत्य जो समय या काल के अनुसार बदलता नहीं है। ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो समय और काल के हिसाब से बदलती हैं। एक जमाना था जब भारतीय समाज में सूट और टाई पहनना एक जेंटलमैन की निशानी थी। मसीही लड़के सूट और टाई पहनकर शादी पर बड़ा इतराते थे, लेकिन आजकल शादियों में भारतीय वस्त्र, वस्त्रों का चलन कम से कम लड़कों के बीच में हो गया है। समय और काल के हिसाब से टेस्ट बदलता है। ये कौन सा वस्त्र सही है, ये कोई शाश्वत सत्य नहीं है। शाश्वत सत्य से मेरा मतलब है चाहे आज से चार हजार साल पहले हो या आज हो, एक समान है क्या? तो ये जो यूहन्ना तीन सोलह है, इसमें कोई शाश्वत सच छुपा हुआ है क्या? जी हाँ, एक से अधिक शाश्वत सत्य छुपे हैं। उसका पहला ही प्रस्ताव है, परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम रखा।
कल प्रेम रखा था क्या? बिल्कुल रखा था। आज रखा है क्या? बिल्कुल रखा है। आने वाले कल प्रेम करेंगे क्या? जी हाँ करेंगे। तो एक शाश्वत सत्य है कि परमेश्वर सदा सर्वदा जगत से प्रेम करते हैं, न केवल धर्मियों से बल्कि पापियों से भी प्रेम करते हैं। पाप से प्रेम नहीं करते। इस कारण यदि पापी पश्चाताप न करे तो परमेश्वर की न्याय और व्यवस्था के हिसाब से पापी को नरक में भेजना जरूरी हो जाता है, लेकिन प्रेम जरूर करते हैं। तो इस तरह से हम एक एक करके पूछना शुरू करें तो उस पद का लगभग पूरा अर्थ समझ में आ जाएगा। इसको और अच्छी तरह से स्पष्ट करने के लिए मैं प्रभु के वचन से एक पोर्शन आपके सामने रखना चाहता हूँ और कृपया सभी लोग इस पोर्शन को खोल लें। यूहन्ना का शुभ संदेश दूसरा अध्याय। यूहन्ना का शुभ संदेश दूसरा अध्याय। वहाँ हम पढ़ते हैं, तीसरे दिन गलील के काना में किसी का विवाह था। यीशु की माँ भी वहीं थी। यीशु और उनके चेले भी उस विवाह में नेवते गए थे। जब दाखरस घट गया तो यीशु की माँ ने यीशु से कहा, उनके पास दाखरस नहीं रहा। एक वाक्य। जब आप इस वाक्य को पढ़ते हैं तब ये प्रश्न अपने आप से पूछिए कि यहाँ पर हम कोई शाश्वत सत्य, एक या अनेक शाश्वत सत्य देखते हैं क्या? एकदम से शुरू शुरू में हो सकता है कि समझ में ना आए, लेकिन जैसे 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 आप प्रभु के वचन का अध्ययन करते जाएँगे तब ये और अधिक स्पष्ट होता चला जाएगा। यकीन मानिए, जैसे जैसे अभ्यास होता जाएगा वैसे वैसे एक पद आप पढ़ेंगे उसमें पचास बातें दिखाई देंगी। अब जैसे यहाँ हम देखते हैं तीसरा पद, दाखरस घट गया। यहाँ पर कोई शाश्वत सच देखते हैं क्या? बिल्कुल देखते हैं। और वो शाश्वत सच ये है कि मनुष्य कभी भी अपनी जरूरतों का पूर्ण अनुमान नहीं लगा सकता है। और चूँकि वो अपनी जरूरतों का पूर्ण अनुमान नहीं लगा सकता, इसलिए उसको हमेशा अपनी जरूरतों के लिए परमेश्वर पर भरोसा रखना चाहिए। मतलब वो जो कुछ भी करता है उसे करना जरूर चाहिए, लेकिन उसके साथ-साथ जो कर रहा है उस पर घमंड करने के बदले, हाँ मैं पर्याप्त हूँ, सेल्फ है, स्वयं पर्याप्त हूँ, ये सोचने के बदले उसे परमेश्वर पर भरोसा रखना चाहिए। यदि ये जो दाखरस घट गया जो प्रस्ताव है उसमें इस शाश्वत सत्य को आप देख सकें थोड़ा सा समय लगेगा, यकीन मानिए हर नई चीज में समय लगता है, लेकिन ये जो एक फ्रेज मैंने पढ़ा उसमें ये शाश्वत सत्य आपने समझ लिया तो उसके साथ साथ आपको अचानक वो बात याद आएगी। एक धनी आदमी था, खेती की, इतनी खे-, इत, इ, इ, इतना अन्न हुआ कि उसको अपना स्टोर हाउस तोड़ के नया बनवाना पड़ा, सब भरना पड़ा। उसके बाद उसने कहा, हे मेरे प्राण, खाओ पियो, आराम से रहो, तुझे किसी बात की फिक्र नहीं है। तब प्रभु ने कहा कि हे मूर्ख, यदि आत्मा, तेरी आत्मा आज तुझसे ले ली जाए तो इन सब का क्या फायदा होगा। तो जब हम इन दोनों को मिलाकर पढ़ते हैं तब एक बात और स्पष्ट हो जाएगी, हमें हर चीज का इंतजाम जरूर कर लेना चाहिए, लेकिन प्रभु पर भरोसा भी रखना चाहिए। और यदि कहीं हमने जो इंतजाम किया है उस पर घमंड हो जाएगा तो मनुष्य जो बोएगा वो काटना पड़ेगा। इसलिए कभी भी हम अपने स्वयं की व्यवस्था पर घमंड ना करें। देखिए, जरा सा एक स्टेटमेंट है प्रभु के वचन का, जब दाखरस घट गया, इस एक प्रश्न के आधार पर कितनी बातें स्पष्ट हो गई उसमें से। इस तरह से किया जाता है प्रभु के वचन का अध्ययन। और मैं यकीन दिलाना चाहता हूँ कि जो लोग इस तरह से क्रमबद्ध तरीके से प्रभु के वचन का अध्ययन करते हैं और नोट करते चले जाते हैं, उनके पास प्रभु के वचन से दूसरों के साथ शेयर करने के लिए कभी भी वचन की कमी नहीं होगी। ये एक स्टेटमेंट के आधार पर मैंने दो तीन बातें आपके सामने रख दी। अगला स्टेटमेंट, यीशु की माँ ने उनसे कहा उनके पास दाखरस नहीं रहा। यहाँ कोई शाश्वत सत्य देखते हैं क्या? जी हाँ, शाश्वत सत्य यह है, माँ ने इस बात को पहचाना कि आखिरी क्षण पर दौड़ के जाके पर्याप्त दाखरस नहीं लाया जा सकता। इस कारण मनुष्य जब अपनी असह-, असहायता देखता है तब उसको अपनी असहायता इस विश्व के सृष्टा प्रभु के सामने पेश करना चाहिए। यहाँ हम ये नहीं देखते कि उसने किसी को इधर दौड़ाया उधर दौड़ाया, कुछ नहीं। वो जानती थी कि प्रभु यीशु इस विश्व के सर्वे सर्वा सृष्टा हैं और इसलिए जबरदस्ती किसी को इधर उधर दौड़ाने के बदले सीधे सीधे प्रभु के पास पहुँच गई। प्रभु को, प्रभु के सामने ये बता दिया कि प्रभु यहाँ बड़ी हरा-, खराब हालत है।
एक स्टेटमेंट, उनके पास दाखरस नहीं रहा, उसके अलावा कुछ नहीं बोला। तो ये एक शाश्वत सत्य बताता है कि जब हम असहाय स्थिति में होते हैं तब हमें हमेशा ये बात याद रखनी चाहिए कि जो व्यक्ति परमेश्वर पर आश्रय रखता है वो असहाय नहीं है। प्रभु की मां ने इस बात को समझा और इसलिए मां ने जाकर प्रभु से कहा कि उनके पास दाखरस नहीं है। तो ये जो स्टेटमेंट है इसमें कोई शाश्वत सत्य छुपा है क्या? बिल्कुल छुपा है। और वो शाश्वत सत्य यह है कि जब हम जीवन की असहाय स्थिति को देखते हैं तब सबसे पहले हमें हमारे सृष्टा परमेश्वर के पास बात पहुंचा देनी चाहिए और उसके बाद परमेश्वर जैसे अगुवाई करेंगे उसके अनुसार करना चाहिए। खत्म हो गया कि जी नहीं, इसमें और भी बातें छुपी हुई हैं। मरियम ने वहां पर प्रभु यीशु के सामने खड़े होकर कोई बड़ा नाटक किया क्या कि उनके पास दाखरस नहीं है, दाखरस विवाह के लिए बहुत जरूरी है और यदि दाखरस नहीं होगा तो परोस नहीं सकेंगे, परोसेंगे नहीं तो लोग बुरा मानेंगे, लोग बुरा मान जाएंगे तो झगड़ा टंटा हो जाएगा, और यदि वो जो ऑपोजिट पक्ष वाले हैं वो यहाँ से वॉकआउट कर दें तो शादी का ही नाटक हो जाएगा। ये सब उसने बोला क्या? नहीं। जब हम अपना अनुरोध प्रभु के पास पहुंचाते हैं तब वहां पर नाटक करने की जरूरत नहीं है। प्रभु यीशु ने जब हम इतना समझ लेते हैं तो प्रभु यीशु का वो स्टेटमेंट याद आ जाएगा कि जब तुम प्रार्थना करो तो कपटियों के समान बकबक मत करना, क्योंकि उनको लगता है कि बहुत बोलने से उनकी सुनी जाएगी। ये बात मैं विशेष रूप से याद दिलाना चाहता हूं, क्योंकि हम ब्रदरन लोगों को प्रार्थना रोग नाम का एक बहुत बड़ा महारोग लगा हुआ है। जो बात हम प्रभु के सामने एक स्टेटमेंट में बोल सकते हैं वो पचास स्टेटमेंट में बोलने के बाद भी हमको संतुष्टि नहीं होती है। तो यदि प्रभु की मां के बदले कोई ब्रदरन भाई होता तो वो कैसे प्रार्थना करता? मान लीजिए कि चर्च में कहा जाता है कि आम, ब्रदर फलाने फलाने की तबीयत बहुत खराब है, डेथ बेड पर है, उनके लिए प्रार्थना करें। तो खड़े होकर हे प्रभु फलाने भाई की तबीयत बहुत खराब है, उनके ऊपर दया दिखाइए बोलने के बदले हम में से कई लोग जिनको प्रार्थना रोग लगा हुआ है, मैं प्रार्थना की बात नहीं कर रहा, प्रार्थना अलग बात है, प्रार्थना रोग अलग अलग है। प्रार्थना रोग के बारे में प्रभु ने कहा था बकबक करना। तो हे प्रभु फलाने भाई को आप जानते हैं, इस मंडली का जब कंस्ट्रक्शन हो रहा था, बिल्डिंग खरीदने में उन्होंने मदद की, अकाउंट्स उन्होंने देखा, काफी बड़ी राशि मंडली को दी, उनके छोटे बेटे के लिए हम प्रार्थना कर रहे थे, आवारा फिर रहा था और अब वो प्रभु के पास वापस आने लगा है। कहीं भैया गुजर गए तो वो लड़का फिर से आवारा गर्दी करने लगेगा। उनकी बेटी के बारे में जानते हैं, शायद ऐसा जमकर प्रभु को पाठ पढ़ाते हैं कि कुछ पूछिए मत। इसका सबसे क्लासिक उदाहरण मैंने एक बार देखा था। बाप रे, मैं भी मौजूद था उस सभा में। एक भाई ने प्रार्थना स्टार्ट किया, करते गए करते गए करते गए और चर्च में सब लोग इधर देख रहे उधर देख रहे हैं। ये तो प्रभु की दया है कि किसी ने वॉकआउट नहीं किया। जब उनकी प्रार्थना खत्म हुई तो उसके बाद संदेश सुनने की हिम्मत किसी में नहीं रही। और जब मीटिंग खत्म, जब सभा समाप्त हुई तो मुझसे आके पूछा, जॉनसन मालूम है क्या मैंने कितने मिनट प्रार्थना की? मैंने कहा जी नहीं, चौदह मिनट। उस भाई को घमंड इस बात का था, इस बात का नहीं था कि मैंने आपकी सबकी जरूरतें प्रभु के सामने रखी, घमंड इस बात का था कि मैंने चौदह मिनट प्रार्थना किए। परमेश्वर के वचन में जो लंबी से लंबी प्रार्थना है वो भी तीन मिनट से अधिक नहीं है। परमेश्वर के वचन में जो ज्यादातर प्रार्थनाएँ हैं वो एक मिनट से कम में खत्म हो जाती हैं। प्रभु यीशु की मां ने एक बहुत बड़ी जरूरत को प्रभु यीशु की उपस्थिति में जो पहुंचाया, उससे हमको एक शाश्वत पाठ मिलता है कि परमेश्वर के पास पहुंचकर अपनी जरूरत जब हम अपील करते हैं तो अपील करके छोड़ दें, वहाँ पर नाटक ना करें, मोनो एक्टिंग ना करें। प्रभु यीशु ने स्वयं कहा है कि बक बक ना करें, क्योंकि बहुत ज्यादा बोलने से सुनी नहीं जाती है। यदि इतनी बातें आप अपनी डायरी में नोट कर लें तो एक पद में कितने सारे, कितनी सारी आत्मिक जानकारी मिल जाती है। ये सब के सब जो है शाश्वत सत्य है, खत्म नहीं हुआ। अगला प्रश्न जो हम इसी के बारे में हम पूछ सकते हैं, हाँ जरा नोट कर लीजिए ये प्रश्न जो मैं आपको दे रहा हूँ, बाइबल का अध्ययन कैसे करें, ये उसका गाइडेंस है। बाइबल का अध्ययन करने के लिए नंबर वन, सारे पदों को कंपेयर करें, वो अलग से चलता रहेगा। नंबर दो, बाइबल से कोई भी हम पोर्शन पढ़ते हैं, पहला प्रश्न पूछें कि इस पोर्शन में कोई शाश्वत सत्य है क्या। अगला प्रश्न जो हमें पूछना है कि यहाँ पर व्यावहारिक जीवन से संबंधित कोई सत्य है क्या।
ये जो पद हमने पढ़ा है यहाँ व्यावहारिक जीवन से संबंधित कोई सत्य है क्या? बिल्कुल है, ऑलरेडी हम देख चुके हैं, और वो ये है कि मनुष्य कोई भी इंतजाम करे वो गड़बड़ हो सकता है। दूसरी बात यह है कि जब इस तरह से गड़बड़ हो जाता है तो हमें हमेशा अपनी जरूरत प्रभु के पास पहुंचानी चाहिए। इसके साथ-साथ एक प्रश्न और पूछना चाहिए, वो यह है कि इस विश्व के ऊपर परमेश्वर का जो नियंत्रण है उससे संबंधित कोई व्यावहारिक बात देखते हैं क्या? सी, व्यावहारिक बातें पचास तरह की हो सकती हैं, तो व्यावहारिक बातें हैं क्या, ये जानने के लिए दो चार और प्रश्न उसी से संबंधित पूछें। पहला कि इस विश्व के ऊपर परमेश्वर का जो नियंत्रण है हमारे जीवन पर, उससे संबंधित कोई बात है क्या? बिल्कुल है, और खासकर आगे के पदों को जब हम पढ़ेंगे तो यह स्पष्ट हो जाएगा। बोने और काटने के बारे में कुछ है क्या? डायरेक्टली तो नहीं है, लेकिन इनडायरेक्टली है। मरियम ने जिसके पास प्रार्थना पहुंचानी थी उसके पास पहुंचा दी, उसका फल अच्छी तरह से काट लिया। परमेश्वर को आदर देने के बारे में कुछ यहाँ हम पढ़ते हैं कि ये सब वो दूसरे प्रश्न के संबंधित है। बिल्कुल है, क्योंकि जैसे ही दाखरस कम हुआ, मरियम ने ये नहीं कहा कि मेरे पास जुगाड़ है, बल्कि जाके प्रभु को बताया। जीवन के प्रति जो आत्मिक नजरिया होना चाहिए उससे संबंधित कोई प्रैक्टिकल बात यहाँ है क्या? बिल्कुल है। जीवन से संबंधित जो प्रैक्टिकल नजरिया है वो ये है कि जीवन में जब मनुष्य से जो समस्या हल नहीं होती, ऐसी समस्या आती है तो प्रभु के हाथ में सौंपना है। तो मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, ये दो प्रश्न पूछने के लिए किसी बाइबल सेमिनरी में जाने की जरूरत नहीं है। पहला प्रश्न, ये जो भाग मैंने पढ़ा है इसमें कोई शाश्वत सत्य है क्या? परमेश्वर बाइबल से कोई भी भाग पढ़े, ये पहला प्रश्न होना चाहिए। आप पूछेंगे कि ब्रदर, बाइबल में जब बाइबल जब हम पढ़ते हैं तब उसके हर हिस्से में शाश्वत सत्य होता है क्या? शायद नहीं। इस तरह के कई पैसेजेस हो सकते हैं जहां शाश्वत सत्य नहीं बल्कि कुछ क्षणिक सत्य जो सत्य है वो बताया गया हो। जैसे फलाने जगह पर एक व्यक्ति था जिसका नाम ये था।
वो कोई शाश्वत सत्य नहीं है। लेकिन जब तक हम अपने आप से नहीं पूछेंगे तब तक कैसे पहचानेंगे? और जब हम ये प्रश्न बार बार अपने आप से पूछने की आदत डाल देते हैं तो एक पैसेज देखते ही उसका मतलब समझ में आने लगता है। तो प्रभु के वचन के अध्ययन के लिए जो कई प्रश्न पूछने हैं उसमें से पहला प्रश्न है, यहाँ कोई शाश्वत सत्य देखते हैं क्या? दूसरा प्रश्न जो हमें अपने आप से पूछ, पूछना है वो ये है कि कोई व्यावहारिक सत्य, कोई प्रैक्टिकल ट्रूथ देखते हैं क्या? इसके अलावा और भी कई प्रश्न हैं, लेकिन प्रभु ने मदद की तो हम इन प्रश्नों को अगले हफ्ते देखेंगे। एक साथ यदि मैं दे दूँगा तो बदहजमी का डर है। मेरा अनुरोध है, अनुरोध है मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, जरा इन प्रश्नों को अपनी डायरी में नोट कर लें और प्रभु के वचन से कोई भी भाग उठाकर इन प्रश्नों के आधार पर उस भाग का विश्लेषण आरंभ कर दें। मेरा एक सुझाव है, उड़ाऊ पुत्र की कहानी लूका के शुभ संदेश में हम देखते हैं। मेरे प्रिय भाई, मेरी प्रिय बहन, मेरे प्रिय बच्चे, बच्ची, प्रभु का वचन हमको जीवन दान देता है, इसलिए उसका अध्ययन जरूरी है। इसलिए आज से आदत डाल लो, आज जो है जरा प्रभु पर भरोसा रख के तय कर लो कि तुम इसका अध्ययन करोगे। जरा लूका में वो जो उड़ाऊ पुत्र है उसकी कहानी उठाकर शुरू से लेकर आखिर तक जरा ये दो प्रश्न पूछो। यहाँ कोई शाश्वत सत्य हम देखते हैं क्या? यहाँ कोई व्यावहारिक या प्रैक्टिकल सत्य हम देखते हैं क्या? और भी कुछ प्रश्न पूछने हैं, वो प्रभु ने मदद की तो आगे हम देखेंगे। इस तरह से पूरा जो पैसेज है जरा उसका विश्लेषण कर लो। बाद में मैं उस पैसेज का विश्लेषण, प्रभु ने मदद की तो मैं विश्लेषण करके दिखाऊँगा, तो उससे ये बात और स्पष्ट हो जाएगी कि जैसे जैसे तुम स्टडी करते जाओगे, भाइयों बहनों, जैसे जैसे आप लोग स्टडी करते चले जाओगे, वैसे वैसे प्रभु का वचन कैसे स्पष्ट होता चला जाएगा। जब मैं इतना बोल, जब मैंने इतना बोल दिया है तो संभावना है कि कम से कम दो चार लोग कहें कि ब्रदर, कभी-कभी पढ़ते पढ़ते एक ऐसा स्टेटमेंट आ जाता है जिसका मतलब समझ में नहीं आता। सच है, ऐसा स्टेटमेंट आ जाता है जिसका मतलब समझ में नहीं आ जाता। कौन बड़ी बात है जिंदगी में, ऐसी कौन सी बात है जिसका मतलब हम पूरी तरह से समझ सकते हैं। मैंने नोट किया कि कमेंट बॉक्स में ब्रदर रवि डेविड का नंबर दिया हुआ है, उसको सभी लोग नोट कर लें, जिससे कि कोई प्रश्न पूछना है आप उनके पास तक पहुँचा दें तो ब्रदर रवि वो मुझे पहुँचा देंगे।
आ, प्रश्न मुझे बहुत अच्छे लगते हैं क्योंकि उसके कारण विषय और अधिक स्पष्ट हो जाता है। तो ये दोनों प्रश्न पूछें। अच्छा आ, कई लोग कहते हैं कि ब्रदर पढ़ते समय कठिन भाग आ जाते हैं। बिल्कुल सही बात है, कठिन भाग आ जाते हैं। तो क्या हुआ ब्रदर, कोई कठिन भाग आ जाता है तो मुझसे बिल्कुल आगे नहीं बढ़ा जाता है। अच्छा, तो आप यदि रास्ते में जा रहे हैं और रास्ते में किसी ने पत्थर डाल दिए हों तो आप दफ्तर जाने के बदले घर वापस चले जाएँगे क्या? नहीं। सब्जी लेने जा रहे हो, रास्ते में कीचड़ है, आप घर वापस चले जाएँगे क्या? नहीं। डॉक्टर के पास जा रहे हैं, वहाँ हड़ताल हो रहा है, लेकिन वो लोग बातचीत के लिए तत्पर हैं, बातचीत किए बिना आप घर वापस चले जाएँगे क्या? नहीं, आप जाके उनसे कहेंगे कि भैया मुझे डॉक्टर के पास जाना है, तबीयत खराब है, और वो लोग शायद आपको जाने देंगे, या आप दूसरा रास्ता ढूंढ के डॉक्टर के पास जाएँगे। तो सवाल यह है कि सिर्फ पवित्र बाइबल के बारे में जब कोई पद आता है, थोड़ी सी कठिनाई महसूस होती, अब मुझसे बिल्कुल आगे नहीं जाया जाएगा, ये एक्चुअली कपट है। हम प्रभु के वचन का अध्ययन नहीं करना चाहते, इसलिए ये सब नाटक और नौटंकी करते हैं। मुझे एक बात बताइए, आप में से ज्यादातर लोग मांसाहारी लोग होंगे। जो शाकाहारी हैं वे इस उदाहरण को क्षमा करें, लेकिन मांसाहारी लोगों की संख्या ज्यादा होगी, इसलिए मैं एक उदाहरण बता रहा हूँ। आप में से जितने लोग मांसाहारी लोग हैं, आप मछली खाते हैं, मछलियों में कांटा होता है, तो जैसे ही कांटा देखा, कांटे को चबाना मुश्किल है, तो कांटे के साथ पूरी मछली आप जो है फेंक के चले जाते हैं क्या? कौन मूर्ख होगा जो ऐसे करता है? हम क्या करते हैं, मछली से कांटे को बड़ी सावधानी से हटाकर रख देते हैं और उसके बाद जो बचा हुआ है उसका आस्वादन करते हैं। मैं पूर्ण मांसाहारी नहीं हूँ, मैं शाकाहारी प्रेफर करता हूँ, लेकिन मैं जानता हूँ कि मांसाहारी लोग मछली खाते हैं तब क्या करते हैं। तो मछली खाते समय यदि कांटे हटा सकते हैं, जो चीज आपको शारीरिक जीवन दे रहा है उसमें कोई अड़चन आती है, आप उसको तुरंत हटा देते हैं, तो मुझे और आपको आत्मिक जीवन देने वाला प्रभु का वचन जब हम पढ़ते हैं तब एक आध दो कांटों के समान मुसीबत आती है तो उसको हटा के रख के आगे जो इतना बड़ा शरीर को, मन को और आत्मा को पोषण देने वाला प्रभु का वचन है, उसको पढ़ने को आप मना कर देते हैं और कहते हैं नहीं मुझसे आगे नहीं बढ़ा जाता, तो ये सिर्फ कपट है। प्रभु से बलवा कर रहे हैं आप, प्रभु का तमाशा, प्रभु के, प्रभु के सामने नाटक कर रहे हैं, प्रभु का उपहास कर रहे हैं। प्रभु का वचन कहता है धोखा मत खाओ, परमेश्वर का मजाक नहीं किया जाता, मनुष्य जो बोएगा वो काटेगा। प्रभु इस बात को जानते हैं कि आप जानबूझकर प्रभु के वचन की उपेक्षा कर रहे हैं, कठिनाई वगैरह कुछ नहीं है, वो तो सिर्फ नाटक है। आप सड़क पे जाते हैं तब ऐसा नहीं करते, भोजन खाते हैं तब ऐसा नहीं करते, सिर्फ प्रभु के वचन के मामले में ही ये नाटक क्यों, नाटक और नौटंकी क्यों? इस बात को भी समझ लें। प्रभु ने मदद की तो आने वाले दिनों में हम इस विषय को और आगे बढ़ाएँगे। प्रिय भाइयों बहनों, सभी लोग एक एक डायरी बाइबल के साथ रखना ना भूलें। मैं यकीन दिलाता हूं इस, इसका अनुग्रह आपके जीवन में बहुत अधिक होगा। प्रभु के नाम की स्तुति हो।
प्रिय दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा। शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए उसके लिए इस पाठ्यमाला को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी। इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोत्साहन देता है। जय मसीह की।